Hello, welcome to our channel Kidney Treatment in Ayurveda. Before we proceed, please subscribe our channel and press the bell icon to get all the latest updates.
नमस्कार, मैं वर्णिका आपका स्वागत करती हूँ कर्मा आयुर्वेदा के YouTube चैनल पे, जहाँ आप किडनी से जुड़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ईजिली पा सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि क्या kidney disease के पेशेंट sweet potatoes खा सकते हैं या नहीं। किडनी का काम हमारी बॉडी से वेस्ट मटेरियल को फिल्टर करके यूरिन के ज़रिए बॉडी से बाहर निकालना होता है, लेकिन जब किडनी वेस्ट मटेरियल को ठीक से फिल्टर नहीं कर पाती तब ऐसी कंडीशन को kidney disease कहते हैं। किडनी हमारी बॉडी का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है, इसलिए ये ध्यान रखना चाहिए कि आपकी किडनी हेल्दी बनी रहे। इसके लिए ज़रूरी है कि आप सही डाइट को फॉलो करें। sweet potatoes में vitamin A, vitamin C और fiber पाया जाता है। वैसे तो sweet potatoes का सेवन किडनी को नुकसान नहीं पहुंचाता, लेकिन kidney disease के पेशेंट को इसको नहीं खाना चाहिए। अगर हम बात करें kidney disease और sweet potatoes की, तो kidney disease के पेशेंट को डॉक्टर फॉस्फोरस और पोटेशियम को लिमिटेड करने की एडवाइस देते हैं। sweet potato में हाई फॉस्फोरस और हाई पोटेशियम होता है, जिसकी वजह से डॉक्टर kidney disease के पेशेंट को sweet potatoes को अवॉइड करने की सलाह देते हैं। अगर आपको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है तो आपको sweet potatoes नहीं खाने चाहिए। किडनी स्टोन्स आपको तब होते हैं जब आपकी किडनी में ऑक्सलेट और कैल्शियम छोटे-छोटे स्टोन के रूप में स्टोर होने लगते हैं और यूरिन के ज़रिए बॉडी से बाहर नहीं निकल पाते, जिस वजह से आपको काफ़ी तेज़ दर्द रहने लगता है। sweet potatoes में ऑक्सलेट की हाई अमाउंट होती है, इसलिए इसे किडनी स्टोन की बीमारी होने का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए डॉक्टर किडनी स्टोन के पेशेंट को sweet potatoes खाने के लिए मना करते हैं। sweet potatoes nutrient से भरपूर होते हैं, इसलिए जब तक आपको डॉक्टर इसके सेवन की मनाही ना करें तब तक आप इसका सेवन कर सकते हैं, क्योंकि sweet potatoes कई तरह के फ़ायदे भी देता है, जैसे कि sweet potatoes के सेवन से किडनी कैंसर होने का खतरा कम हो जाता है। जर्नल ऑफ एपिडेमियोलॉजी की रिसर्च के मुताबिक अगर किडनी कैंसर के पेशेंट डेली sweet potatoes का सेवन करें तो उनके कैंसर को कम किया जा सकता है। sweet potatoes में हाई पोटेशियम होता है। अगर आप किडनी के पेशेंट नहीं हैं और इसके पोटेशियम लेवल को कम करना चाहते हैं तो डॉक्टर आपको इसको बॉईल करके खाने की एडवाइस देंगे, क्योंकि इसको बॉईल करने के बाद इसमें पोटेशियम लेवल 50% कम हो जाता है। या आप इसका सेवन छोटे स्लाइस करके भी कर सकते हैं, लेकिन किडनी पेशेंट इसका सेवन डॉक्टर या डाइटिशियन की एडवाइस पर ही करें। अगर आप kidney disease के पेशेंट हैं तो आपको एक अच्छी डाइट को फॉलो करना चाहिए। हाई पोटेशियम वाले कुछ फूड प्रोडक्ट्स हैं जिनका सेवन आपको अवॉइड करना चाहिए, जैसे कि banana, orange, grapefruit juice, prune juice, tomatoes, pumpkin etcetera.
तो आज हमने आपको बताया कि किडनी पेशेंट sweet potatoes का सेवन कर सकते हैं या नहीं। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर आप कर्मा आयुर्वेदा किडनी केंद्र में भी संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए हमारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है या फिर हमारे फ़ोन नंबर भी स्क्रीन के ऊपर मेंशन है जिसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप ऐसे ही कर्मा आयुर्वेदा के साथ बने रहें। धन्यवाद।